हाय गाइस, गुड आफ्टरनून। मैं हूं आशीष सर और आप देख रहे हैं Top Ten Classes. तो जैसा कि गाइस पिछले कई वीडियोस में मैंने यूजेस को अपडेट किया और यूजेस में आपके कमेंट से मुझे मिला कि कुछ ऐसे वर्ड्स, कुछ ऐसे फ्रेजल वर्ब आपके सामने आ जाते हैं कि सडनली आप उसको टेंस में यूज़ नहीं कर पाते हैं या फिर उसका मीन्स नहीं जान पाते हैं। अगर आपको ऐसे छोटे-छोटे फ्रेजल वर्ब, छोटे-छोटे सेंटेंसेस अपने बोलचाल की भाषा में यूज़ करना आ जाए तो आपकी स्पीकिंग लगभग लगभग twenty, twenty to thirty percent ऐसे ही डन हो जाती है। क्योंकि छोटे वर्ड्स जो होते हैं वो हमेशा आपके ज़ुबान पे होते हैं और छोटे वर्ड्स जो होते हैं अगर ज़ुबान पे होते हैं तो धीरे-धीरे लोगों को सुनते-सुनते आदत हो जाती है कि ये सेंटेंस इसके लिए यूज़ किया जाता है। तो आज हम आप लोगों के साथ कुछ ऐसे ही फ्रेजल वर्ब के सेंटेंसेस शेयर करेंगे और आपसे उम्मीद है कि अगर आपको ये शेयर करने के बाद भी समझ में ना आ रहा हो तो सेंटेंस को एज अ यूज़ यानी कि वाक्य प्रयोग में लीजिएगा। क्योंकि अगर एक वर्ड, एक फ्रेजल वर्ड आप यूज़ के रूप में बनाना शुरू करेंगे, दो से तीन सेंटेंसेज अगर आप उससे रिलेटेड क्रिएट करते हैं तो वो फ्रेजल वर्ब आपके एकदम से कंसंट्रेशन में होगा, आपके, आ, मेमोरी में हमेशा के लिए सेट हो जाएगा। तो आज कुछ ऐसे ही इंपॉर्टेंट टाइप के हम आपको फ्रेजल वर्ब देंगे जो छोटे-छोटे तो होंगे लेकिन बहुत ही उपयोगी सेंटेंसेस होंगे। आज उन उपयोगी सेंटेंसेस को हम आपके सामने लेके आए हैं। I hope guys अगर आपको ये सेंटेंसेस, ये फ्रेजल वर्ब अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलें और कमेंट तो अवश्य कीजिएगा, क्योंकि आपके कमेंट के बाद ही मैंने इसको बनाने का प्लान किया है। कुछ लोगों का कमेंट ऐसा आया कि सर कुछ फ्रेजल वर्ब के सेंटेंसेस जो देखने में तो छोटे होते हैं बट बोलचाल में हमारे लिए बड़े उपयोगी होते हैं, तो हमने कुछ सेंटेंसेस ऐसे ही चूज किए हैं, कुछ ऐसे सेलेक्ट सेंटेंसेस आपके सामने हैं। अगर ये सेंटेंसेस आपको अच्छे लगेंगे, आपको ये वीडियोस पसंद आएगा, आप लोग अगर अपनी तरफ से इसकी आ, इसके ऊपर जो है कमेंट करेंगे, आप लोग इस पे और चीज़ों का रिक्वायरमेंट करेंगे तो मैं और भी चीज़ों को, और भी वीडियोस बनाऊंगा और भी ऐसे इंपॉर्टेंट सेंटेंसेस आपके सामने लेके आऊँगा। चलते हैं आज के वीडियो पे बिना समय गंवाए हुए। तो आज हम लोग शुरू करेंगे क्या, फ्रेजल वर्ब के सेंटेंसेस। जैसे देखिए गाइस, मैंने यहाँ कुछ सेंटेंसेस लिख रखा है, आपके सामने आ जाता है कि कभी आप किसी स्टूडेंट को, किसी फ्रेंड्स को आप देखें कि ग्लोमी मूड में होता है, तो आपका फ्रेंड है, चूंकि आपका फ्रेंड है तो आप उसको हंसाने की कोशिश करते हैं, तो आप उसको बात करते रहते हैं तो कहते हैं भैया मुस्कुराते रहो यार, ये हंसने हंसने खेलने का समय है तो मुस्कुराते रहो। ऐसा सेंटेंस बन के आया ना, मुस्कुराते रहो। अब मुस्कुराते रहने का मतलब ऐसा लगा कि दिन में ही बारह बजे हुए हैं चेहरे पे, तो बारह नहीं बजने चाहिए। मुस्कुराते रहो के लिए सेंटेंस आ रहा है तो हमें क्या करना है, किसी काम को जारी रखना है, तो keep smiling. Keep smiling means क्या हो गया, मुस्कुराते रहो। जस्ट आफ्टर that कोशिश करते रहो, किसी चीज़ को पाने का प्रयास कर रहे हैं, एक बार प्रयास किए, दो बार प्रयास किए, फिर आप होपलेस होने लगते हैं, तो लोग आपको इंक्रीज करते हैं ना, आपको डिटर्मिनेट करते हैं, नहीं यार प्रयास करते रहो, कोशिश करते रहो, प्रयास करते रहो या कोशिश करते रहो, तो क्या हो जाएगा, कीप ट्राइंग, कीप ट्राइंग हो जाएगा। अब मैंने क्या कहा कि इन सेंटेंसेस को आप चाहो तो और बेहतर बना सकते हो और ज़्यादा यूजफुल बना सकते हो। तब सेंटेंसेस को हम कैसे बना सकते हैं, जैसे मुस्कुराते रहो तो हम कह सकते हैं कि Each and every moments keep smiling, हर स्थिति में, हर परिस्थिति में आप मुस्कुराते रहो, ठीक है। अगला सेंटेंस जैसे आपका था कोशिश करते रहो। For getting success keep trying, कामयाब होने के लिए प्रयास करते रहो, प्रयास करते रहो हमने लिखा है कीप ट्राइंग। हमने क्या कहा कि वर्ड मैं आपको दे रहा हूँ, फ्रेजल वर्ड दे रहा हूँ, तो फ्रेजल वर्ड को आप सेंटेंस में कन्वर्ट कीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या हो गया, मुझे बोलने दो। क्या किया जा रहा है, मुझे बोलने दो। बोलना किसको है, मुझे। तो let me speak, let me speak हो गया। अब जैसे मान लीजिए कोई बात करने लगता है, आपको समझाता है, आपसे कुछ पूछता है, आप श्योर रहते हैं तो कहते हैं यकीनन, यकीनन। जैसे वह गलती करता है, यकीनन फिर से गलती किया होगा। भाई मान लीजिए कोई किसी की हैबिट है बार बार मिस्टेक करने की और कोई उसका कंप्लेन करे तो यकीनन वो गलती किया होगा। तो यकीनन के लिए आप क्या यूज़ करते हैं, सर्टेनली यूज़ करते हैं गाइस। फिर आता है क्या, तुरंत जाओ। तुरंत जाओ का मतलब आप वेट मत करो, कोई काम पेंडिंग में पड़ा हुआ है और हमें पता है कि आप वहाँ पहुँचेंगे फटाक से तो काम हो जाएगा, तो हम कहते हैं तुरंत जाओ। तुरंत जाओ मतलब गो एट वंस, बिना रुके आप चले जाओ, गो एट वंस। फिर क्या है, कितनी जल्दी। कितनी जल्दी मतलब कोई काम कर रहे हैं आप, मान लीजिए आप क्लास कर रहे हो, सडनली आपको टेंस बोला गया, इधर टेंस हिंदी में बोला गया, उधर आपने इंग्लिश में लिख दिया, तो दूसरा फ्रेंड कहता है यार कितनी जल्दी, कितनी जल्दी आया। तो कितनी जल्दी आया तो हम क्या कहते हैं, हाउ सून, हाउ सून। क्या बोलते हैं, हाउ सून। मेरे साथ बोलते रहिए आप लोग। फिर अब जैसे मान लीजिए कितने जल्दी, तो हाउ सून आपसे बोल दिया गया, और मान लीजिए कि कितने जल्दी किए, हमसे आपने पूछ लिया कि कितने जल्दी किए, how soon you have done, तो मैं कहूँ अभी नहीं हुआ, अभी नहीं। अब अभी नहीं हुआ तो हम क्या बोलते हैं, नॉट एट, नॉट एट, अभी नहीं हुआ, not yet. And after that क्या है, एक बार और। आपने काम प्रयास किया नहीं हुआ, दोबारा आप होपलेस होने लगे कि नहीं हो सकता है, तो कोई आपका सपोर्टर होता है, आपके फैमिली मेम्बर्स है, आपके टीचर्स है, आपके फ्रेंड है, तो वो क्या करते हैं, एक बार और, एक बार और ट्राई करो, तो एक बार और तो मतलब वंस मोर, वंस मोर, एक बार और, केवल एक चांस और देख लो। फिर क्या है, आखिरकार। आखिरकार मतलब लास्ट में, जैसे आप कोई प्रयास कर रहे हैं, अंतोगत्वा आप उस पर कामयाब होते हैं, तो कहते हैं आखिरकार। आखिरकार के लिए हम क्या बोलते हैं, इवेंचुअली। क्या बोलते हैं, इवेंचुअली। फिर क्या है, अगली बार। अगली बार मतलब नेक्स्ट टाइम, अगली बार मतलब नेक्स्ट टाइम। फिर क्या है, थोड़ा इंतजार करो, थोड़ा इंतजार करो। मान लीजिए आप किसी चीज़ के लिए आए हो, आपको जल्दी है, आप कह रहे हो जल्दी जल्दी कर दो, और सामने वाला किसी काम में बिजी है तो कहता है थोड़ा सा इंतजार करो, थोड़ा इंतजार करो, तो क्या हो जाएगा, wait a bit, wait a bit, थोड़ा सा इंतजार करो। फिर क्या है, जल्दी आओ। जल्दी आओ, कोई आपको बुला रहा है, कोई आपको बुला रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, जल्दी आओ तो क्या हो जाएगा, कम सून, कम सून के ऑप्शन पे आ जाता है जल्दी आओ। उसके बाद क्या है, मान लीजिए जल्दी कहा गया, अभी कोई घटना आपके आसपास में हो जाती है, कोई पूछता है घटना कब हुई, तो कहते हैं हाल ही में हुई है, अभी हाल फिलहाल में हुई है। तो हाल फिलहाल के लिए क्या हो जाता है, रिसेंटली, रिसेंटली ये इवेंट हुआ है, ठीक है। मान लीजिए कि कोई इंसिडेंट हो गया आपके सामने, तो आपने क्या किया कि अपने फ्रेंड से शेयर किया कि यार ऐसा ऐसा घटना हो गया, तो सामने वाला पूछता है कब, तो कहते हैं हाल ही फिलहाल में, एक दो दिन के आसपास में। तो हाल फिलहाल के लिए क्या बोलते हैं, रिसेंटली। आफ्टर दिस क्या है, घबराओ मत, घबराओ मत, एक्सीडेंट देख लिया आप वहाँ सामने अवेलेबल हो, पता लगा कि आपको डर लगने लगा, यार यहाँ पे मैं हूँ, किसी ने देख लिया तो, तो आप जब पैनिक होने लगते हैं तो कोई आपको थोड़ा सा कंसोल करता है, आपको समझाने की कोशिश करता है, तो आप क्या कह सकते हैं, डोंट पैनिक। क्या बोल सकते हैं, डोंट पैनिक। उसके बाद क्या है, आप मान लीजिए थोड़ा सा हो गया, हो गया, हो गया मतलब, हो गया मतलब जैसे कोई काम कर रहे हैं और कंप्लीट हो गया तो कहते हैं हो गया, तो हो गया मतलब इट्स ओके। क्या हो जाएगा, इट्स ओके। फिर क्या है, हमेशा के लिए, हमेशा के लिए मतलब फॉर ईवर, हमेशा के लिए क्या होता है, फॉर ईवर, हमेशा के लिए फॉर ईवर। उसके बाद क्या है, किसी तरह से, किसी तरह से मतलब मुश्किल से कोई काम हो जाए, कहते हैं किसी तरह जुगाड़ लगाओ कोई काम हो जाए, जुगाड़ वाले सिस्टम पे आते हैं, किसी तरह वर्ड आ जाता है तो क्या बताते हैं, किसी तरह से समहाउ, किसी भी तरह से काम हो जाए बस होना चाहिए। फिर क्या है, किसी भी कीमत पर, किसी भी कीमत पर मतलब तरीका कोई भी हो लेकिन काम होना चाहिए। तो हम चाहे सही लीगल वे में, चाहे इलीगल वे में, चाहे पैसे से, चाहे प्रेम से काम हो जाए, तो हम कहते हैं किसी भी कीमत पर काम हो, तो किसी भी कीमत पर at any cost, at any cost के जगह एक अदर वर्ड भी होता है एट एनी रेट, इसके जगह पे एट एनी रेट भी कर सकते हैं। उसके बाद देखिए क्या हो जाता है, जैसे जल्दी मत करो भाई, बहुत जल्दी जल्दी काम करते हैं तो जल्दी का काम शैतान का होता है, अक्सर इवेंट्स जो है बिगड़ जाया करते हैं, तो बिगड़ने से बचाना है तो क्या कर सकते हैं आप, जल्दी मत करो। तो जल्दी के लिए हम हमेशा कहते हैं सून, लेकिन यहाँ सून नहीं करना है, डोंट रस। रस का मतलब भी क्या होता है, जल्दी होता है गाइस, रस का मतलब भी क्या होता है, जल्दी होता है। फिर क्या है, जिद मत करो, जिद मत करो मतलब किसी चीज़ के लिए आपने मन बना लिया कि नहीं मुझे करना है और घर वाले मना कर रहे हैं, नहीं it's not better for you, don't do so, ऐसा मत करो, ये ठीक नहीं होगा आपके लिए, लेकिन आप जिद कर लिए हैं तो जिद कर लिए हैं तो उसके लिए क्या कहा जाता है, जिद मत करो। अब जिद मत करो तो डोंट इंसिस्ट, क्या बोलते हैं, डोंट इंसिस्ट, जिद मत करो। फिर क्या है, अब इतना नहीं, इतना नहीं मतलब कोई काम ज़्यादा हो रहा हो तो कहते हैं इतना नहीं, बस थोड़ा सा ही करो, इतना नहीं तो नॉट दैट मच, इतना अधिक नहीं। अब ये सारे सेंटेंसेस मैंने एज अ फ्रेजल वर्ब दिया, छोटे छोटे सेंटेंसेस हैं, हो सकता है आपको कि कुछ धीरे धीरे आप लोग स्टेप में स्टेप वाइज स्टेप वाइज भूलते जाओ, तो इसको याद रखने के लिए गाइस मैंने पहले भी आपको बताया था कि if you want to be mature in English way, English में आप अपनी मैच्योरिटी को रखना चाहते हैं, अपने पावर को कंप्लीट करना चाहते हैं, एक बेटर, बेटर प्लेटफॉर्म पे आना चाहते हैं, तो बेहतर होगा कि आप जो भी वर्ड्स पाते हैं, whether that is vocabularies और that is a phrasal verb और समथिंग एल्स, चाहे वोकेबुलरीज हों वो, चाहे आपके फ्रेजल वर्ब हों या समथिंग सेंटेंसेज इज देयर, आप उन चीज़ों को क्या करें, अपने अपने शब्दों में उनका प्रयोग कीजिए। जैसे मैंने अभी आपको देखा एक वर्ड दिया है, अब एक बार और, एक बार और, मान लीजिए आप पढ़ने के लिए खड़े हुए नहीं पढ़ पाए, होपलेस होने लगते हैं, तो कोई आपको इंक्रीज करे कि एक बार और पढ़ो, एक बार और पढ़ो, क्लियर हो जाएगा, एक बार और पढ़ो तो क्या हो जाएगा, once more, once more it will be clear, एक बार और पढ़ लो अपने आप क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट जैसे हो गया आखिरकार, आखिरकार के लिए आपने क्या लिखा, इवेंचुअली, ठीक है, आखिरकार भारत ने विश्व कप जीता, eventually India won world cup. तो इस तरीके के सेंटेंसेस हैं, सेंटेंस आपके सामने है, मैनेज आपको करना है। इस सेंटेंस को जितना ज़्यादा यूजफुल बनाएंगे, जितना ज़्यादा वाक्य प्रयोग करेंगे guys, it will be easy for you. And always mind that English can be easier for you when you will start your practice with your friends, with your classmates, with your teachers. Try to converse with them in English way. How much conversation will start, how much you will discuss with them, you will be easy, you will get that easy for you. It's not easy, it will be easy, easier and easiest for you. First day it will appear easy, next time easiest. So just think of that. If you want to speaker, if you want to be a well speaker, just think of that and go with your classmate, with your class, with your class teachers. Teachers हों, क्लासमेट्स हों या क्लास वाले हों, आप बिना सोचे बिना झिझके आप उनसे बात करना शुरू कीजिए। जितने जल्दी से आप कन्वर्सेशन करेंगे गाइस, उतने जल्दी आप इंप्रूव करेंगे। And I have already told that if you will crawl I will get you run, and if you will stop at your place then I can push you only. अगर आप चलना शुरू कर दिए तो दौड़ाने की गारंटी मेरी है, और पता लगा ढकेल के चलाया गया तो कुछ देर के बाद मैं भी थक जाऊंगा और छोड़ दूंगा कि आप इसी स्थान पे पड़े रहो। तो no guys, don't leave and don't be hopeless. It's easy, you are along with me, I will get you a bell speaker, but when, when you will also try to do that. तो सिंस टुडे, आज के लिए आपको जो ये चीज़ें दी गई हैं आप इसे अच्छे से तैयार कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में हम इससे भी बेहतर सेंटेंसेज, इससे अच्छे भी सेंटेंसेज आपको मिलेंगे। पहले आप इतने को अच्छे से रेडी कीजिए ताकि हम जब अगले में कन्वर्सेशन करना शुरू करें तो आप अच्छे से उसका यूज़ कर सकें। तो अच्छे से क्लास को यूज़ करने के लिए आप अपने आप को फ्रैंक कीजिए और इस पर प्रैक्टिस कीजिए। How much conversation will start with your friends, with your classmates, that will be easier to you. So you had better to make a practice to speak with your friends, with your classmates, with your teacher. Since then we will meet in another video. Since then I am just wishing, I hope that you will be a good speaker. In last video you will start conversation with me in online or offline. अगर वीडियो आपके समझ में आया है तो आप कमेंट कीजिए, कमेंट करके इसको इन्फॉर्म कीजिए, अपने ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कीजिए ताकि आपका भी फ़ायदा और आपके ज़रिए आपके फ्रेंड्स का भी फ़ायदा हो। तो since then guys, good bye, take care, we will meet in next video. Best of luck.